कन्या राशि वालों का आज का राशिफल यानी कि 27 मार्च 2020 का राशिफल। तो जय सिया राम दोस्तों, आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। लेकिन सबसे पहले हम जानेंगे 27 मार्च के पंचांग के बारे में। तो आज तिथि है तृतीया, नक्षत्र है अश्वनी, पक्ष है शुक्ल पक्ष और दिन है शुक्रवार। आज के दिन सूर्योदय हो रहा है छः बज के सोलह मिनट में और सूर्यास्त है छः बज के छत्तीस मिनट में। चंद्रोदय है आठ बज के एक मिनट ए एम में और चंद्रास्त है नौ बज के ग्यारह मिनट पी एम में। ऋतु है वसंत और आज का दिन काल है बारह घंटे बीस मिनट पाँच सेकंड का। महीना है चैत्र। आज आपके लिए शुभ समय है बारह बज के एक मिनट से बारह बज के इक्यावन मिनट तक। अशुभ काल शुरू होता है सुबह के आठ बज के चौवालीस मिनट से नौ बज के तैंतीस मिनट तक। दोबारा है बारह बज के इक्यावन मिनट से एक बज के चालीस मिनट तक। राहु काल शुरू होता है दस बज के चौवन मिनट से बारह बज के छब्बीस मिनट तक और दिशा शूल है पश्चिम दिशा की ओर। तो ये था आज का पंचांग। अब जानेंगे आपके आज के दिन के बारे में, लेकिन उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दें, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इसके बेल आइकन को ऑल पे ऑन कर दें और इस वीडियो के नीचे एक अच्छा सा प्यारा सा कमेंट कर दें। इस वीडियो के लास्ट में आपके लिए आपके आज के दिन का अनोखा टोटका है, तो आप उस टोटके को देखें और फॉलो करें, आपका समय शानदार हो जाएगा। तो कन्या राशि वालों, सबसे पहला है आपका स्वास्थ्य। दोस्तों, स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेहतर और शानदार रहने वाला है। आज के दिन आपके बॉडी में ऊर्जा की, आत्मविश्वास की कहीं कोई कमी नहीं रहने वाली है, जिसके वजह से आपका स्वास्थ्य आपका साथ बहुत अच्छे से देने वाला है। वैसे अगर आपके धन संपत्ति की बात करें तो पैसों के लिहाज से आपका समय सामान्य रहेगा। कन्या राशि के जो भी लोग आज से पहले अपने फालतू के खर्चों पर कंट्रोल किए हुए थे, काबू रखे हुए थे, उन लोगों को आज के दिन पैसों की दिक्कत नहीं आएगी। और जो भी लोग पैसे को फालतू में खर्च करते थे उन लोगों को आज के दिन पैसों की दिक्कत काफ़ी ज़्यादा आने वाली है, जिसके वजह से कन्या राशि के बहुत से लोग आज के दिन परेशान रहेंगे। वैसे अगर आपके घर परिवार की बात की जाए, पारिवारिक जीवन की बात की जाए तो आज के दिन आपका पारिवारिक जीवन काफ़ी ज़्यादा बेहतर और शानदार रहने वाला है। आपके घर वालों के साथ आपका संबंध मधुर रहेगा, लेकिन साथ में आप एक बात का ध्यान रखें, अगर आपके घर परिवार में किसी भी व्यक्ति का मूड ऑफ हो तो आप सबसे पहले अपने पारिवारिक जीवन को बेहतर करने का प्रयास करें। घर परिवार में जो माहौल तनाव का बन रहा हो उस माहौल को आप अच्छा करने का प्रयास करें ताकि आपका पारिवारिक जीवन शानदार रहे। इसके बाद है आपका प्रेम संबंध। तो प्रेम संबंध के लिहाज से भी आपका समय आपका साथ देगा। आज के दिन आपके प्रेमी या आपकी प्रेमिका के साथ आपका संबंध मधुर रहने वाला है। आज के दिन आप दोनों की बातचीत फोन पर होगी और काफ़ी ज़्यादा संबंध रोमांचक बनने वाला है। इसके बाद है आपका कामकाज। दोस्तों, कामकाज के लिहाज से आपका समय ज़्यादा बेहतर नहीं रहेगा। आज के दिन से अगर अपने कामकाज में आप कुछ नया करना चाहते हो, कुछ यूनिक करना चाहते हो, तो ऐसा कुछ आज के दिन आप न करें, क्योंकि कार्य क्षेत्र के हिसाब से, कार्य क्षेत्र के लिहाज से आपका समय आपका साथ नहीं दे रहा है। इसके बाद है आपका दाम्पत्य जीवन। दोस्तों, आज के दिन आपके जीवन साथी के साथ आपका संबंध काफ़ी ज़्यादा मधुर और बेहतर रहने वाला है। आज के दिन आपको अपने जीवन साथी से एक बार फिर प्यार हो जाएगा और आपका दाम्पत्य जीवन शानदार रहेगा। तो कन्या राशि वालों, अब जानते हैं आपके आज के दिन के उपाय के बारे में। दोस्तों, उपाय ये है कि आज के दिन आप माँ दुर्गा की पूजा करें। इस उपाय को फॉलो करने से आपका समय शानदार हो जाएगा।